नमस्कार साथियों, एक तेरह साल की लड़की बाजार गई हुई थी सब्जी लेने। सब्जी लेकर के जब वो अपने घर जा रही थी वापस तो रास्ते में उसको एक लड़का मिलता है। लड़के का नाम होता है राजू। राजू को जब वो देखती है तो पहचान लेती है। दरअसल जो राजू था वो उसे के गांव का रहने वाला था, दिल्ली में रहता था और कभी कभार गांव आता था। गांव में जो लड़कियां होती हैं सब राजू को जानती थी, काफ़ी अच्छी पर्सनालिटी थी। और जो जो लड़की होती है वो राजू को देखते ही कहती है, भैया क्या हालचाल है, ठीक हो? तो जो राजू होता है वो कहता है, हाँ मैं ठीक हूँ, लेकिन मैंने तुमको पहचाना नहीं, आप कौन हो? तो वो लड़की कहती है, मैं सोफिया की बहन हूँ। आप सोफिया को अपने साथ दिल्ली ले गए थे, वहाँ पे आपने उसकी हेल्प करी, वहाँ पे आपने उसकी जॉब लगवा दी। अब सोफिया घर में अच्छे खासे पैसे भेजती है जिससे माँ और मेरे पिताजी की हेल्प हो जाती है। राजू उसको पहचानता है, अरे तुम सोफिया की बहन हो, तुम तो बहुत जल्दी बड़ी हो गई, इतनी बड़ी हो गई। ये सुनते ही जो साजिया होती है वो शर्मा जाती है, शर्माने लगती है, लेकिन फिर राजू से कहती है, भैया मैं भी दिल्ली चलना चाहती हूँ। राजू कहता है, अरे तुम्हारी तो पढ़ाई लिखाई की उम्र है, अभी तुम दिल्ली क्यों जाना चाहती हो, अभी तुमको पढ़ाई लिखाई में ध्यान देना चाहिए। जो साजिया होती है वो नहीं मानती, वो कहती है नहीं, मुझे जैसे सोफिया को सिलाई कढ़ाई का काम आता था वैसे ही मैंने भी अच्छे तरीके से सिलाई कढ़ाई का काम सीखा है और मेरी ये दिली इच्छा है कि मैं भी बाहर जाऊं, बाहर की दुनिया देखूं और वहां से मैं पैसे कमा करके जब अपने मम्मी पापा को भेजूंगी तो अपनी बहन की तरह मैं भी उनकी मदद कर पाऊंगी। मेरी इच्छा है कि मेरे मम्मी पापा की मैं हेल्प कर पाऊं। राजू कहता है ठीक है, ले मैं तुमको ले तो जा सकता हूँ, काम भी लगवा सकता हूँ, लेकिन तुम्हारे माँ और पिताजी को जब पता चलेगा तो वो क्या सोचेंगे। लड़की कहती है, जो साजिया होती है वो कहती है, माँ पिताजी को अगर पता ही न चले तो मैं अगर बिना बताए चली जाऊं। राजू कहता है ये तो बहुत गलत बात होगी। साजिया कहती है हाँ गलत बात तो होगी, लेकिन जब मैं वहां से पैसे भेजूंगी और अपने मम्मी पापा को जब बताऊंगी कि मेरी भी जॉब लग गई है तो मम्मी पापा बहुत खुश होंगे। राजू कहता है ठीक है फिर चलो। ऐसा कह के राजू जो है वो उसके साथ उसको अपने साथ लिवा ले जाता है दिल्ली। दिल्ली में शास्त्री नगर एक जगह होती है, वहां पे रहता था राजू। लंबा सफर करके पश्चिम बंगाल से वो दिल्ली गई। लंबा सफर था, बाया ट्रेन गई थी, ट्रेन के द्वारा। तो सफर लंबा होने के कारण जब वो शास्त्री नगर पहुंचती है तो थक जाती है। राजू उसको एक कैप्सूल देता है। राजू कैप्सूल देता है, दरअसल वो एक हार्मोन्स को असंतुलित करने वाला कैप्सूल था। उसके सेक्स वर्धक कैप्सूल जो ही वो देता है उसको, साजिया उसको खाती है, उसके शरीर में बदलाव शुरू हो जाते हैं, उसको अजीब सा लगने लगता है। और कैप्सूल का जब उसको असर होने लगता है तो राजू जो है वो उसके साथ संबंध बनाता है। तेरह साल की लड़की थी, राजू ने उसके साथ संबंध बनाया। घर में राजू की पत्नी थी, राजू की साली थी, किसी ने भी विरोध नहीं किया। सबके सामने कमरे में ले जाके उसने उसके साथ संबंध बनाया।
शाम को फिर संबंध बनाया। अगले दिन जब उसको हल्का हल्का होश आया, जो ही उसको होश आता उसको कैप्सूल दे दिया जाता और राजू उसके साथ बेतहाशा संबंध बना रहा था। जब उसका मन हो रहा था, लगातार तीन दिन तक उसने ऐसा किया। तीसरे दिन उसको कैप्सूल नहीं दिया गया, उसको अब होश आ चुका था। कैप्सूल जब दिया नहीं गया तो कैप्सूल का असर भी खत्म हो गया। अब उसको सारी बातें समझ में आने लगी। जो राजू होता है वो एक सेक्स रैकेट चलाया करता था। उसने साजिया की बहन सोफिया को दिल्ली में ला करके कोई सिलाई कढ़ाई के काम में नहीं लगाया था, उसको यहाँ पे सेक्स रैकेट के धंधे में फंसा दिया था, किसी कोठे पे बिठा दिया था उसको। अब राजू साजिया को भी ले आया था। साजिया के साथ पहले उसने खुद संबंध बनाए और उसके बाद में अब बारी थी उसको अलग-अलग जगहों पर भेजने की। इस काम में उसकी मदद करती थी उसकी साली। अब वो जो लड़की जो साजिया थी, घर से सपने सजा करके आई थी दिल्ली, उसकी जिंदगी नर्क बन चुकी थी। रोज उसके जिंदगी में नए नए कस्टमर आते, लेकिन एक दिन ऐसा आया कि उसकी जिंदगी जहां से शुरू हुई थी वहीं पे खत्म हो गई। आइए विस्तार से इस घटना को जानते हैं। नमस्कार साथियों, मैं हूं शिवाकांत शुक्ला और आपका एक और नए वीडियो में स्वागत है। ये एक सच्ची कहानी है, आइए इसको विस्तार से जानते हैं। साल 2015 की यह घटना है। दिल्ली के फरीदाबाद में एक मेट्रो स्टेशन पर एक ट्रेन आई, मेट्रो ट्रेन। उसमें दो बहनें चढ़ने की कोशिश कर रही थी, लेकिन एक जो बड़ी बहन होती है वो उस ट्रेन में चढ़ जाती है, छोटी बहन नहीं चढ़ पाती है। मेट्रो के दरवाजे बंद हो जाते हैं। छोटी बहन जो होती है वो वहीं पे चीखने लगती है, चिल्लाने लगती है। लेकिन अब क्या करें, मेट्रो के में ऑटोमेटिक सिस्टम होता है, ट्रेन चली जाती है वहां से। वो वहां पे बेतहाशा चीख रही थी, मुझको मेरी बहन के पास जाना है, मुझको मेरी बहन के पास जाना है। अब ट्रेन तो जा चुकी थी। वहां पे एक पुलिस अधिकारी बैठा हुआ था, उसने उस लड़की को अपने पास बुलाया। उसने कहा क्या बात है? उसने बताया मेरी बहन इस ट्रेन में बैठ करके चली गई है दिल्ली और मुझे भी जाना है। अब जो पुलिस अधिकारी होता है वो समझाता है, अरे बच्ची कोई बात नहीं है, पाँच पाँच मिनट में ट्रेन आती है, अभी तुम्हारी जो बहन गई हुई है वो अभी वापस आ जाएगी। ऐसा कह के वो उसको अपने पास रोक लेता है, लेकिन एक घंटा हो जाता है, दो घंटे हो जाते हैं, वो बड़ी बहन वापस नहीं आती। जब बड़ी बहन वापस नहीं आती है तो पुलिस अधिकारी को चिंता होती है और वो लड़की से एक वहाँ पे चाइल्ड वेलफेयर जो कमेटी होती है उसको सूचित करता है पुलिस अधिकारी। लड़की से नाम वाम पूछता है, लड़की अपना नाम साजिया बताती है और चाइल्ड वेलफेयर कमेटी के लोग आते हैं, उसको अपने साथ लेके जाते हैं। लेकिन जब कोई उसको लेने नहीं आया, उसके परिवार से एक दिन हो जाता है, दो दिन हो जाते हैं, कोई भी नहीं लेने आता है, तो चाइल्ड वेलफेयर कमेटी के लोग जो होते हैं वो उसको एक शेल्टर होम होता है वहाँ पे छुड़वा देते हैं। शेल्टर होम जहाँ पे जो बच्चे घर से भागे हुए, भटके हुए, इधर उधर भूले हुए, उनको रखा जाता है, तो उस शेल्टर होम में साजिया को रख दिया जाता है। जब ये सितंबर की घटना थी, नवंबर आ जाता है। नवंबर में एक शक्ति वाहिनी एनजीओ होता है, वहाँ के एक सदस्य को ये बात पता चलती है कि दिल्ली के फरीदाबाद मेट्रो स्टेशन से एक लड़की बरामद की गई थी, जिसको अभी तक उसके घर वाले लेने नहीं आए हैं और वो शेल्टर होम में रह रही है, लगातार एक महीना हो चला है। अब जब शक्ति वाहिनी के उस सदस्य को मालूम होता है उस लड़के के बारे में, तो वो अपने जो एनजीओ की, जो शक्ति वाहिनी एनजीओ होती हैं, उसकी जो मुखिया होती हैं, उनको सूचित कर किया जाता है, उनकी जो अध्यक्षा होती हैं उनको सूचित किया जाता है। वो एक टीम बनाती है, टीम जाती है संबंधित शेल्टर में। शेल्टर में जो साजिया होती है उससे बातचीत करते हैं, वो लोग पूछते हैं, पुलिस के लोग भी जाते हैं, उस सीडब्ल्यूसी जो चाइल्ड वेलफेयर कमेटी होती है वो भी लोग जाते हैं। दरअसल शक्ति वाहिनी एनजीओ काफ़ी जाना माना एनजीओ है। उसको जब उस लड़की के बारे में पता चला तो उसने सभी को अवगत करा दिया उस लड़की के बचाव के लिए, जानकारी के लिए कि आखिरकार माजरा क्या है, लड़की को अभी तक कोई लेने क्यों नहीं आया है, तेरह साल की लड़की। अब लड़की जब अपनी आप बीती बताती है तो वहां पे जितने भी पुलिस के अधिकारी और जो आ, जो महिला आयोग के लोग होते हैं, जो शक्ति वाहिनी एनजीओ के लोग होते हैं और साथ ही जो सीडब्ल्यूसी कमेटी के लोग होते हैं, वो सब हैरान रह जाते हैं कि आखिरकार इस लड़की के साथ में इतनी बड़ी जाति हुई। शक्ति वाहिनी एनजीओ के लोग पुलिस पर से भी वो झगड़ने लगते हैं, पुलिस पर काफी नाराज होते हैं कि एक महीना हो गया आपने कोई एफआईआर आज तक दर्ज नहीं की और ये लड़की इतने कष्ट में है। उसने जो कहानी बताई वो इस तरह थी। दरअसल लड़की पश्चिम बंगाल के nadiya जिले की रहने वाली थी और लड़की की एक बड़ी बहन जिसका नाम होता है सोफिया, वो दिल्ली में एक राजू नाम के लड़के के साथ में आई थी कुछ माह पहले। जब वो राजू नाम का लड़का फिर उसके गांव गया तो जो साजिया थी वो अपनी बहन के पास जाना चाहती थी, छोटी थी, तेरह साल की थी, तो वो राजू के संपर्क में आई। राजू ने उसको अपने साथ लिया और घर में भी नहीं बताया और राजू उसको लेके आता है दिल्ली। दिल्ली के शास्त्री नगर में राजू रहता था। शास्त्री नगर में राजू उसको लेकर के अपने घर पे आया। घर में उसकी पत्नी और उसकी साली थी। घर में राजू ने उस लड़की को जो सेक्स वर्धक कैप्सूल होते हैं वो दिए। वो सेक्स वर्धक कैप्सूल देने के बाद में उसको हार्मोन्स का इंजेक्शन देने के बाद में उसके शरीर में बहुत तेजी से हार्मोन्स बदलने लगे। हार्मोन्स बदले, लड़की को मदहोशी छाई और उसमें जो है लड़की के शरीर के अंगों में अजीब सी हलचल होने लगी, जिसके बाद में राजू ने उसके साथ संबंध बनाए। संबंध बनाता रहा, वो लगातार तीन दिन तक ऐसा करता रहा। और बड़े ताज्जुब की बात थी कि राजू की पत्नी और साली ने कतई उसकी कोई भी उसका विरोध नहीं किया, ना उस लड़की की मदद की। जब तीन दिन हो गए उसके बाद में जो साजिया थी, जो कि राजू का विश्वास करके आई थी, अपनी बहन से मिलने आई थी, उसका साथ में सोच रही थी कि हम अपने बहन के साथ मिलकर के काम करेंगे सिलाई बुनाई का। उसके साथ में जब ये गलत हो जाता है तो तीसरे दिन वो लड़की विरोध करती है। तीसरे दिन जब विरोध करती है तो राजू उसको डराता धमकाता है। राजू की पत्नी और राजू की साली भी उसको डराते धमकाते हैं कि तुमको अपनी अगर बहन को जिंदा देखना है तो तुमको हम जैसा कहते हैं वैसा ही करना पड़ेगा। साजिया आप काफ़ी परेशान हो चुकी थी, अपनी बहन को बहुत चाहती थी साजिया। चुप हो जाती है। जब पश्चिम बंगाल से दिल्ली आए हुए उसको तीन दिन हो जाते हैं, चौथा दिन होता है तो राजू चूँकि एक सेक्स स्कैंडल चला रहा था, वहाँ पे सेक्स रैकेट चला रहा था तो उसके पास फ़ोन आया करते थे कस्टमर्स के तो उसको एक कस्टमर का फ़ोन आता है जो कि 80 साल का होता है। 80 साल के उस कस्टमर के पास जो राजू होता है, उस लड़की को भेजता है साजिया को अपनी साली के साथ में। वो जो उसकी साली थी, दरअसल वही लड़कियों को लेकर के कस्टमर्स के पास जाया करती थी। अलग अलग होटलों में अलग अलग रेस्टोरेंट्स में और अलग अलग जगहों पे ले जाती थी। कभी कभी कस्टमर घर पर भी आया करते थे। साजिया के साथ में वो अस्सी साल का जो बुज़ुर्ग होता है, वो संबंध बनाता है। दो तीन घंटे हो जाते हैं। दो तीन घंटे के बाद में साजिया को वो छोड़ता है। काफ़ी रो रही थी। उसके बाद में साजिया जब शास्त्री नगर आती है तो दूसरे कस्टमर का फ़ोन आ जाता है। ऐसे होते करते चौथे दिन उसके साथ लगभग पंद्रह लोगों ने संबंध बनाया। पंद्रह लोगों ने उसके साथ में संबंध पहले दिन ही नहीं बनाया। उसके बाद में साजिया ने जब एनजीओ के लोगों को बताया कि रोज उसके साथ में 20 से 25 कस्टमर संबंध बनाते थे नए नए कस्टमर अलग अलग जगहों पर उसको ले जाती थी राजू की साली और नए नए कस्टमर्स के सामने उसको परोस देती थी, जैसे कि कोई चीज़ हो, वो कोई वस्तु है, कोई लड़की नहीं है, कोई वस्तु की तरह उसको एक वस्तु मान करके उसको परोसा जा रहा था। अलग अलग लोगों के साथ में 20 से 25 लोग उसके साथ में प्रतिदिन संबंध बनाते थे। लड़की अपनी बहन की जान बचाने के लिए और चूँकि वो फंस चुकी थी, हम ये कह सकते हैं कि वो एक दलदल में फंस चुकी थी, अपने घर से काफ़ी दूर थी, उसको समझ नहीं आ रहा था, असहाय और मजबूर वो लड़की, उसको समझ ही नहीं आ रहा था कि मेरे साथ क्या हो रहा है। तेरह साल की उम्र और उसके साथ में इतना गलत हो रहा था। फरीदाबाद वो गई थी एक बार उसी लड़के के साथ में, राजू की साली के साथ में, और फरीदाबाद में लौटते समय जो ट्रेन थी, जो मेट्रो ट्रेन थी, उसमें साली तो चढ़ गई, लेकिन वो साजिया नामक लड़की नहीं चढ़ पाई। साजिया नामक जो लड़की थी वो जब नहीं चढ़ पाई उस ट्रेन में तो वो वहीं पे रोने लगी। जब रोने लगी तो पुलिस अधिकारी की नज़र पड़ी। पुलिस अधिकारी ने उसको अपने साथ बिठाया कि अभी तुम्हारे घर की जो तुम्हारी बहन है अभी लौट के आएगी। बताते हैं राजू की साली लौट के आई भी थी, लेकिन वहाँ पे जब देखा कि लड़की तो पुलिस वालों के साथ है तो उसने सोचा शायद मैटर कुछ बढ़ गया है और वो वहाँ से चली गई। वहाँ से चली गई और फिर वो आई नहीं। इतनी कहानी सुनने के बाद में जो शक्ति वाहिनी एनजीओ के लोग होते हैं, महिला आयोग के लोग होते हैं और जो पुलिस वाले होते हैं, वो सब मिल करके जाते हैं शास्त्री नगर। लड़की को लेकर के, साजिया को लेकर के शास्त्री नगर जाते हैं। शास्त्री नगर में जो मोहल्ला होता है, वहाँ के लोगों से पूछते हैं तो वो लोग बताते हैं कि हाँ हम लोग इसको जानते हैं, ये राजू के साथ में रहती थी लड़की और वह उसी के साथ में आया जाया करती थी, हम राजू के थ्रू इसको जानते हैं। राजू के घर जाते हैं जब वो लोग तो पता चलता है कि राजू तो यहाँ से जा चुका है, परिवार सहित पता ही नहीं चला राजू का। आखिरकार।
जब पता नहीं चला तो उसकी बहन को ढूंढा गया, सोफिया को, उसको भी वो लोग ढूंढ नहीं पाए। आखिरकार पश्चिम बंगाल लेके जाते हैं उसको, nadiya जिले में उसके माँ बाप के पास लेके जाते हैं एनजीओ के लोग, महिला आयोग के लोग। उसके माँ बाप जब अपनी बेटी को देखते हैं तीन महीने के बाद में, तो वो पहली बार पहचान ही नहीं पा रहे थे कि जो बेटी थी तेरह वर्ष की उनकी बेटी, ऐसा लग रहा था कि ये तेईस साल की है। दरअसल उसके साथ में जो बीस पच्चीस लोग रोज संबंध बना रहे थे और साथ में उसको जो वो कैप्सूल दिए जा रहे थे, हार्मोन्स बढ़ाने वाले कैप्सूल, उनसे उनकी वजह से उसके जो अंग थे, उसका जो शरीर था वो बिल्कुल बदल चुका था। एक महिला की तरह वो लगने लगी थी, तेरह साल की बच्ची। घर वाले जो उसके माँ बाप होते हैं काफ़ी रोते हैं, काफ़ी हैरान होते हैं, काफ़ी परेशान होते हैं कि मेरी बच्ची के साथ में इतना बुरा हो गया और बड़ी बच्ची का पता ही नहीं चल रहा है, राजू ने उनके साथ में क्या किया। आज तक राजू का पता नहीं चल सका। ऐसी घटनाएं सुनाने का मतलब किसी को हैरान और परेशान करना नहीं है। ऐसी घटनाएं समाज में जागरूकता लाती हैं। आजकल तमाम ऐसे केसेस हो रहे हैं जिसमें लड़कियां जो हैं किसी न किसी अलग अलग चक्कर में, कोई अपना करियर बनाने के लिए, कोई प्रेम प्रसंग में, कोई किसी कारण से, कोई किसी कारण से घर वालों को छोड़ के घर से दूर जाने का सोच लेती हैं और शायद एक कदम भी बढ़ा देती हैं, चली भी जाती हैं बाहर और उनके साथ में फिर गलत होने लगता है। तब उनको समझ में नहीं आता है कि हम क्या करें। तो ऐसी कहानियां, ऐसी जो सच्ची घटना है वो हमको सीख देती हैं। कहीं ना कहीं हमको सीखना चाहिए इन चीज़ों से। अपने माँ बाप के विश्वास को नहीं तोड़ना चाहिए। माँ बाप को भी चाहिए कि अपनी लड़कियों को प्रेम करें और ऐसा उनको विश्वास दिलाएं कि वो अगर कोई भी उनके मन में बात है तो वो उसको अपने माँ बाप से निर्भीक रूप से बता सकें कि हमको ये करना है, हमको ये करना है। क्योंकि अगर वो घर से निकलने का सोच लेती हैं फिर वो घर में वापस आने का उनको आ, हिम्मत भी नहीं पड़ती है कि हमने एक बार ऐसा कदम रख दिया, पता नहीं हमारे मम्मी पापा क्या सोचेंगे, वो हमसे क्या कहेंगे। और कहीं ना कहीं अपनी माँ बाप पे जब विश्वास नहीं होता है तो वो ऐसे दलदलों में फंस जाती है। तो नमस्कार, आपको अगर आपको कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। Thank you.